Hello friends, welcome to Meridean Overseas. क्या आप जानते हैं अब Australia third most preferred country destination हो गया है फॉर इंटरनेशनल स्टूडेंट स्टडीज़ के लिए। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट एक्सपेक्ट कर रही है मिनिमम 11% राइज इन 2023 इंटेक, वो बैचलर्स और बैचलर्स, मास्टर्स, पीएचडी सारे स्टूडेंट्स को इंक्लूड करके। पिछले साल 2020-21 में एक्सपेक्टेशन जो स्टूडेंट्स गए थे वो गए थे आठ परसेंट, आठ और ग्यारह परसेंट, मतलब चार साढ़े चार लाख स्टूडेंट थे जो 2022 के इंटेक में ऑस्ट्रेलिया स्टडीज़ के लिए गए थे। अब 2023 के लिए गवर्नमेंट इसमें थोड़ा राइज देख रही है। इसी राइज को देखते हुए ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट काफ़ी सारे मेजर्स ले रही है और अराउंड 36 मिलियन गवर्नमेंट ने स्पेशल बजट सैंक्शन किया है फॉर द ऑफिशियल्स दो जो ऑस्ट्रेलियन स्टूडेंट एप्लीकेशंस को हैंडल करेंगे। एक प्रॉपर टीम सेटअप की गई है, काफ़ी सारा मैन पावर भी इंक्रीज़ किया गया है to assess the application and to give the visa outcomes. इसी के बाद अगर जैसे ही बच्चे एप्लीकेशन होगी, एडमिशन होगा, फिर वहाँ पर पोस्ट स्टडी वर्क राइट के लिए भी ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे नए नए सेटअप्स किए हैं, नई नई इंडस्ट्रीज़ को इनवाइट किया है to start with the setup, ताकि बच्चों को पार्ट टाइम जॉब और फुल टाइम जॉब भी अवेलेबल करा सके। गवर्नमेंट के साथ साथ ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटीज़ भी प्रोएक्टिवली काम कर रही है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स एप्लीकेशन पे, और वो भी कोशिश कर रही हैं कि जल्द से जल्द एप्लीकेशन आउटकम दिया जाए। ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे रिलैक्सेशन भी किए हैं, जैसे कि मैंने पहले कई वीडियोस में कवर किया है कि पूरा जो प्रोसेस है वो ऑनलाइन है, एप्लीकेशन से लेकर वीज़ा तक। उसके अलावा स्ट्रीमलाइन प्रोसेस है, फास्ट प्रोसेस है, और जो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि भाई इसका रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट अच्छा है, career outcome career outcomes Australian studies के बहुत अच्छे हैं। और इसके अलावा पोस्ट स्टडी वर्क राइट मिल रहा है, पीआर के लिए भी गवर्नमेंट स्टूडेंट्स को इनवाइट कर रही है। काफ़ी सारे ऑप्शंस स्टूडेंट्स को दिए जा रहे हैं during the study and after the studies. Without IELTS student application कर सकते हैं, कंडीशनल ऑफर लेटर ले सकते हैं। पेमेंट में भी रिलैक्सेशन है, आपका शो मनी अलग है, जो मेजरली अमाउंट पे करना है वो सिर्फ फर्स्ट सेमेस्टर की फ़ीस अपफ्रंट पे करनी होती है, बाकी सारा अमाउंट आपको शो मनी के शो मनी करना होता है, उसमें भी आप दो तीन लोगों को इंक्लूड कर सकते हैं। सो, कहने का ये मतलब है कि अगर आप ऑस्ट्रेलिया डेस्टिनेशन चूज़ करते हैं for your higher studies, so application से लेकर वीज़ा तक सारी चीज़ें स्ट्रीमलाइन है, प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, सारी चीज़ें आप मिसमैच करके कॉम्बिनेशन करके आप अपनी पूरी एप्लीकेशन प्रोसेस करवा सकते हैं। द कंडीशन इज़ कि जो भी आप डॉक्यूमेंट्स दे रहे हैं, जो भी आप एप्लीकेशन के टाइम जो भी इंफॉर्मेशन आप प्रोवाइड करवा रहे हैं, वो इंफॉर्मेशन ट्रू होनी चाहिए और वेरीफाइड होनी चाहिए। अगर आपके इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चंस हैं तो आप हमें पिंग कर सकते हैं, वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, या आप हमसे पर्सनली ऑफिस में आके मिल सकते हैं। हम लोग फ्री काउंसलिंग देते हैं स्टूडेंट्स को। To get more updates on Australia study visa, like the video, subscribe the channel and don't forget to press bell icon. Thank you.